नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। मणिपुर में तीन मई से कुकी और मैतेई समुदाय के बीच जारी हिंसा को तिरसठ दिन हो गए हैं। राज्य में हालात अभी भी गंभीर बने हुए हैं। मंगलवार को थौबल जिले में भीड़ ने भारतीय रिजर्व बटालियन के कैंप पर हमला कर दिया और हथियार चुराने की कोशिश की। इस दौरान भीड़ और सुरक्षा बलों के बीच झड़प हो गई। हथियारों से लैस भीड़ ने ओपन फायर किया, जिसके जवाब में सेना को गोली चलानी पड़ी। सत्ताईस साल के एक शख्स की मौत हो गई, जबकि असम राइफल्स का जवान गोली लगने से घायल हो गया। अधिकारियों ने बताया कि भीड़ ने कैंप तक आने वाले कई रास्तों को ब्लॉक कर दिया, जिससे अतिरिक्त सुरक्षा बल वहां न पहुंच सके, लेकिन फोर्सेस किसी तरह आगे बढ़ पाई। इस बीच भीड़ ने जवानों की गाड़ी में आग लगा दी। तीन जुलाई को चुराचांदपुर के सोंगम्बी में कुछ अज्ञात लोगों ने कुकी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन के प्रवक्ता सेलेन हाओकिप के घर को आग लगा दी। सोमवार को कांगपोकपी इलाके में हिंसा की कई घटनाएं दर्ज हुई। सूत्रों के मुताबिक सोमवार सुबह फाइलेंग गांव में गोलियां चली। दो जुलाई की सुबह विष्णुपुर चुराचांदपुर सीमा पर दोनों समुदाय के लोग भिड़ गए थे। इसमें तीन लोगों की गोली लगने से जान चली गई, एक अन्य का सिर काट दिया गया था। सीएम एन बीरेन सिंह ने कुंभी में आने वाले इस इलाके का दौरा किया। उन्होंने मरने वाले को श्रद्धांजलि दी और स्थानीय लोगों को सुरक्षा देने का वादा किया। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv पे। धन्यवाद।